एक विमी तल में पिर्तियास्ती संगट हमने आपको लास्ट टॉपिक में बताया था कि संगट कोलीजन जो होते हैं वो दो पिरकार के होते हैं एक होता है पिर्तियास्ती संगट और दूसरा होता है अपिर्तियास्ती संगट ठीक है आप परतियास्ती संगट दोनों में एक बात कौमन्थी कि मोमेंटम कंजर्व था, बताये तक समविक संदक्छित रहता है, लेकिन गतेज उर्जा सिर्फ परतियास्ती संगट की मतलब elastic collision की कंजर्व रहती है, आप परतियास्ती संगट में गतेज उर्जा संदक्छित नहीं रहते हैं, क्लिया रहे हैं? अब हमें एक derivation करना है, एक विमी तल में पित्यास्ती संगट है, मतलब elastic collision in one dimensional space, एक विमी, यानि एक दिशा के अनुदिश, जब दो वस्तुएं आपस में टकराती हैं, संगट करती हैं, तो उनके पहले क्या situation होती है, और टकराने के समय क्या situation होत हमने यहाँ पर तीन इस्टेप बनाए है ए और बी दो ऑब्जेक्ट है इलास्टिक बोडी है यहाँ पर अभी संगट नहीं हुआ है और हमने यह माना है कि ए वस्तू का द्रमान M1 है बी वस्तू का द्रमान M2 है इसमें वेग U1 है और इसका वेग U2 है दोनों सेम डारेक्शन में है एक ही डारेक्शन में है टकराते समय यह सिच्वेशन होगी दोनों बोडी एक ही बोडी का काम करेंगी और टकराने के बाद दोनों की वेलोसिटी चैंज हो जाएगी मान लिया टकराने के बाद A की वेलोसिटी V1 वेक्टर और B की वेलोसिटी V2 वेक्टर हो जाएगी यहां तक बात के लिए रहे हैं इधर पर हम यह मान के चल रहे हैं कि U1 जो है is greater than U2 है मतलब पहली वाली बोडी का velocity जादा है दूसरी वाली बोडी के पेक्छा ठीक पिरतियास्थी संगट में सबसे पहला काम जो हम जानते हैं वो यह जानते हैं कि संबेख संरक्षित रहता है संबेख संरक्षित का मतलब यह है कि संगट के पहले दोनों बोडियों का जो total momentum था linear momentum वो टकराने के बाद संगट करने के बाद इनका जो linear momentum होगा वो आपस में बराबर होगा ठीक तो यहां पर हम देखते हैं चूकी संगट पिरतियास्थी है पिरतियास्थी संगट में संबेख संरक्षित रहता है अगर संबेख संरक्षित रहता है तो इसका पहले वाले पिंडिका संबेख क्या होगा M1 U1 वेक्टर पिलस दूसरे वाले पिंडिका M2 U2 वेक्टर बराबर टकराने के बाद संगट करने के बाद linear momentum M1 V1 वेक्टर पिलस M2 V2 वेक्टर और यहां पर हम यह देख पा रहे हैं कि वन डाइमेंशनल है एक ही दिशा में बोडी मूब कर रही है motion कर रही है तकराने के बाद भी उसी दिशा में motion करेंगी तो इनकी जो velocity है collision के पहले की और collision के बाद की velocity की direction दोनों में समान रहेगी तो हम यहां पर वेक्टर न लेकर के इसका किवल magnitude ही ले सकते हैं परिमाप अकिला ही लेकर के चल सकते हैं तो अगर हम यहां पर ऐसा भी करने तब भी ठीक है M1 U1 पिलस M2 U2 बराबर M1 V1 पिलस M2 V2 M1 M1 इसमें है M1 इसमें है यहां पर हम इसको transfer कर रहा है M1 common आएगा बचेगा U1 माइनस V1 यहां पर M2 common आएगा अंदर बचेगा V2 और यहां बचेगा माइनस U2 equation एक बना के छोड़ेंगे यहां तक बात के लिए रहे अब हमें यह पता है कि यह Elastic Collision मतलब गतेज उर्जा भी इसकी सन्रक्षित रहेगी चोकी गतेज उर्जा भी सन्रक्षित है अगर गतेज उर्जा सन्रक्षित है तो टकराने के पहले दोनों body की kinetic energy half m u1 square plus half यहां पर m1 था sorry m1 और half m2 u2 square is equal to half m1 v1 square plus half m2 v2 square हो जाएगा एक बटे दो इन नोनों में common है एक बटे दो इन नोनों में common है common लेके cancel हो जाएगा यहां पर m1 है यहां पर m1 है m1 हम common ले लेंगे तो बचेगा u1 square minus v1 square और इस पूरे पार्ट को इस पक्ष में ले जाएगे तो यह m2 common आएगा यहां बचेगा v2 square minus u2 square यह बना लिया जाएगा या हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं m1 u1 plus v1 और u1 minus v1 a square minus v2 का सूत्र खोल दिया बराबर m2 v2 plus u2 और v2 minus u2 equation second बना के छोड़ दिया equation second में equation first से divide कर दो समी करण 2 में समी करण 1 का भाग देने पर अगर हम समी करण 1 का भाग दे रहे हैं तो equation क्या है m1 यहां पर है u1 plus v1 और u1 minus v1 ठीक है और बराबर में हैं आपके पास में m2 यहां पर v2 plus u2 और v2 minus u2 इसको हम डिवाइड कर रहे है equation first equation first में क्या था m1 u1 minus v1 यहां था m2 v2 minus u2 देखो भाई m1 से m1 cancel हुआ u1 minus v1 से u1 minus v1 cancel हुआ क्या बचा u1 plus v1 बराबर यहां बचा v2 plus u2 u2 को इस पक्ष में लेकर क्या है तो u1 minus u2 बराबर में v2 minus v1 यहां हम इसको कर सकते हैं u1 minus u2 is equal to minus v1 minus v2 और यह third equation ने लिए हमें अब हमको यह पता चला कि जब हम elastic collision करवाते हैं पिरत्यास्ती संगट करवाते हैं तो इन दोनों का जो relative velocity है मतलब सापेक्ष वेग है इन दोनों का u1 minus u2 यानि टक्राने के पहले का सापेक्ष वेग कराएगा और v1 minus v2 टक्राने के बाद का सापेक्ष वेग कराएगा ये दोनों वेग आपस में बराबर आए दोनों वेग आपस में बराबर आए लेकिन आगे लग गया minus का मतलब सापेक्ष वेग टक्राने के पहले और टक्राने के बाद बराबर तो होते हैं लेकिन opposite direction में होते हैं विपरीत दिशा में होते हैं विपरीत दिशा का मतलब यहाँ पर exchange हो जाते हैं जैसे यहाँ वाला पिंड पहले इसका विग जादा था इसका विग कम था अब तो तक्राने के बाद क्या होगा इसका वेग जादा हो जाएगा इसका वेग कम हो जाएगा ये कंडिशन होती है तो अब हमें यहाँ पर तक्राने के बाद वीवन का मान और वीटू का मान कितना आएगा इसका वैलोसिटी कितना हो जाएगा इसका वैलोसिटी कितना हो ज से चेक करें, तो V1 इस पक्ष में आ जाएगा, तो यह बन जाएगा V1 पिलस U1 माइनस U, V2 का मान इतना आया, और इसका मान एक में रख देते हैं, कहां क्योशन एक ही रही, तो यह बनेगा M1 U1 माइनस V1 बराबर M2, ब्रेकेट में था V2 माइनस U2, V2 माइनस U2, और V2 का मान है V1 पिलस U1 माइनस U2, और यह U2 पहले से हैं, तो यह बन जाएगा M1 U1 माइनस V1 बराबर M2, और यह बन जाएगा V1 पिलस U1, U2, U2 माइनस 2 U2 यह बन गया, आप ज़रा सुनो, यहां पर है M1, U1, और यहां पर है M2, U1 बहुलो अंदर कुना होगा न, तो U1 आएगा, तो यहां पर M2, U1 है, और यहां पर M1, U1 है अगर हम U1 कॉमल लेंगे, तो M1 माइनस M2 बन जाएगा, यहां पर माइनस का M1, V1 है और यहां पर पिलस का M2, V1 है, और हमको मन निकलना है V1 का, तो अगर हम पक्छांतर कर दें इसको M1, V1 माइनस का है, उस पक्छ में जाएगा, तो पिलस का बन जाएगा, तो आएगा M1 पिलस M2 इन्टू V1, और सुनो, माइनस 2 M2, U2, यह वाला होगी है, होगा है, सबने पढ़ जाएगा, अब इसको हम उठा करके, इस पक्छ में लाएंगे M1 पिलस M2 V1, M1 पिलस M2 V1, यह अलग बात है, और बराबर में यह पक्छ, इस पक्छ में आएगा, तो यह कितना बन जाएगा M1 माइनस M2, इन्टू में U1 है, और पिलस का यह हो जाएगा, 2 M2 U2, M1 पिलस M2 को उसे डिवाइड करे देते हैं, तो V1 बराबर जाएगा M2 बटे, M1 पिलस M2 इन्टू U1 पिलस 2 M2 बटे, M1 पिलस M2 इन्टू U2, यह अलग तक्राने के बाद पहली बोडी का वेलसिटी, V1 बराबर इतना आजाएगा, M1 माइनस M2 बटे, M1 पिलस M2 U1, पिलस 2 M2 अपॉन M1 पिलस M2 U2, इसी पिरकार, इसी पिरकार, अगर हमने V M2 का मान, समी करान एक में रखा था तो V1 का आया, अब हम V1 का समी करान एक में रखेंगे तो V2 का आजाएगा, डेखते हैं कैसे, को नहां, समी करान 3 से, समी करान 3 से, अब हम V1 का मान निकालना चाहते हैं, तो V1 को अगर हम इस पक्ष में लाएगे, तो बराबर में आएग यह पूरा उस पक्च में चला जाएगा यानि U2 पिलस V2 माइनस U1 का मान एक में रख देंगे अगर हम इस का मान एक में रखते हैं तो यह आएगा इदा पर थोड़ा से स्पेस कर लो M1 U1 माइनस V1 और V1 का माने इतना पूरा तो माइनस का U2 माइनस का V2 पिलस का U1 बराबर था आपके पास में M2 ब्रेकेट में था V2 माइनस U2 चलो भाई M1 U1 U1 2 U1 माइनस U2 माइनस V2 बराबर में आएगा M2 V2 माइनस U2 अब सुनो हमको V2 का मान निकालना है इस का मान निकालना है V2 का यहां पर तो आगिया 2 M1 U1 और देखो यह U2 है माइनस का है और यह U2 है यह भी माइनस का है जब यह उस पक्ष में जाएगा तो पिलस का हो जाएगा तो M1 माइनस M2 इन्टू U2 इसके बाद M1 V2 उस पक्ष में जाएगा तो पिलस का हो जाएगा M1 V2 और V2 यहां पर भी था तो M1 पिलस M2 इन्टू V2 अब अगर हम इस पूरे को इस पक्ष में लेकर के आएगे इस पक्ष में तो यह बनेगा M1 पिलस M2 V2 यह जहों काते हो इस वाले को इस पक्ष में लेकर के आ रहे हैं इस वाले को इस पक्ष में तो यह बन जाएगा 2M1 U1 माइनस M1 माइनस M2 इन्टू U2 M1 पिलस M2 का भाग देंगे तो V2 बराबर 2M1 बटे M1 पिलस M2 इन्टू U1 माइनस M1 माइनस M2 बटे M1 पिलस M2 इन्टू U3 यह दूसरे पिंडिका वेक निकल करते हैं